नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज है क्लास नंबर थ्री। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनकी परीक्षा, यानी कि सेशन 2021 और 22 के सेशन में जो उनकी परीक्षाएँ होने वाली हैं जिन भी छात्रों की यूनिवर्सिटी कॉलेज की, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम प्रोवाइड करेंगे जो कि आने वाले एग्जाम में यानी 2022 के एग्जाम में या फिर सेमेस्टर वाले एग्जाम में आपके काफ़ी हेल्पफुल होने वाले क्वेश्चन, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं, तो हो सकता है इस बार भी रिपीट हो और आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प करें। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट। ठीक है, बिना देरी के वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाने वाले हैं वो मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस चैनल के माध्यम से B A, B S C, B com सभी कोर्स के या फिर आप कह सकते हैं सभी जितने भी फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर वाले छात्र सभी के लिए हम मॉडल क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करेंगे, चाहे बी ए को, चाहे बी एस सी को, चाहे बी कॉम को, पर स्टेप बाय स्टेप यानी कि पर डे है। ठीक है, तो इसलिए आप लोग टेंशन मत लीजिएगा कि सर बीएससी का नहीं बता रहे हैं फिर बीकॉम का नहीं बता रहे हैं। तो आज जो वीडियो होने वाली है वो बीए के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के जो छात्र हैं, हिंद जो सोशोलॉजी सब्जेक्ट लिए हैं बीए में, चाहे वो फर्स्ट ईयर को हो, चाहे सेकेंड ईयर को हो, चाहे थर्ड ईयर को, उनके लिए हेल्पफुल है। तो ध्यान समझिएगा, एक एक पॉइंट हो सकता है आपके एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन कुछ ना कुछ तो आपके फंस ही जाएंगे। ठीक है, चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और ओके एक एक क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। और ये सारे क्वेश्चन जो है वो ऑब्जेक्टिव बेस पे हैं। आप सभी को मालूम है पिछले कई सालों से यानी कि चार पाँच सालों से लगातार यूनिवर्सिटी ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि बीए फर्स्ट ईयर में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो एमआर सीट पे एग्जाम होगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। जिन भी अभी जिन भी यूनिवर्सिटी में लागू नहीं हुआ है उनके लिए मैं अलग से भी वीडियो बनाऊंगा, तो उनके जो परीक्षाएं होने वाली हैं वो हो सकता है सब्जेक्टिव बेस पे हो, लेकिन वो जानकारी के अकॉर्डिंग हम आपको जानकारी देंगे और क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। अभी के लिए यही है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ठीक है, पहला क्वेश्चन है आज की सीरीज में वो हम बात करेंगे, यानी कि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA first year, second year, third year के जो छात्र हैं उनके जो समा समाजशास्त्र जो सब्जेक्ट ले रखे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज है समाजशास्त्र का, यानी कि इसमें आप सभी को मालूम है कि कितने पार्ट होते हैं, दो। तो इसमें हम बात करेंगे फर्स्ट के से फर्स्ट पेपर की। तो फर्स्ट पेपर से संबंधित ये सारे क्वेश्चन लिए गए हैं। लिखा है कि सामाजिक स्तरीकरण का सबसे प्रारंभिक रूप था। देखो दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए भी बता दूं कि कुछ वर्ड हो सकते हैं मिसटाइप हो जाएं तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा हम, और आप लोग समझ लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे स्तरीकरण इस तरह लिखना चाहिए था, थोड़ा बहुत टाइप करना मिस होगा तो आप लोग समझ लीजिएगा। ठीक है, स्तरीकरण, ये वाला स्तरीकरण होगा। ओके, स्तरीकरण का सबसे प्रारंभिक रूप था। ऑप्शन मिल जाएगा जागीरदारी प्रथा, बी नंबर है जमींदारी प्रथा, और सी नंबर दास प्रथा, और डी नंबर राजतंत्र। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। बिना देरी के हम क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, लेकिन आप ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल के हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number option number C, दास प्रथा। सामाजिक स्तरीकरण का सबसे प्रारंभिक प्रारंभिक रूप था, ठीक है, दास प्रथा। इसलिए टिक करेंगे हम किस पे, सी नंबर पे। ओके, बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि जब समाज को उच्चता और निम्नता के क्रम में विभाजित करते हैं ऑप्शन मिल जाएगा वर्ग, अस्थिकरण, जात, विभेदीकरण। जब समाज को उच्चता और निम्नता के क्रम में विभाजित करते हैं तो वर्ग में, अस्थिकरण में, जात में, विभेदीकरण में, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अस्त्रीकरण। ध्यान दीजिएगा, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं जो आपको समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, लेकिन अगर आप ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे तब आपको उसका मीनिंग समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। ठीक है, हम आपकी जानकारी के लिए भी बता दें कि आप ये मत समझिएगा कि सर हमारे यूनिवर्सिटी से ये क्वेश्चन नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर इस सब्जेक्ट का नहीं कर रहे, तो सभी का प्रोवाइड करेंगे और लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी छात्रों के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और बहुत सारी बातें हैं डेली बाई डेली भी हम आपको प्रोवाइड ही करेंगे, यानी कि डेली कुछ ना कुछ आपको अपडेट हम जानकारी देते ही रहेंगे। तो इसलिए आप टेंशन मत लीजिए किसी बात का। आप इस चैनल से जुड़ गए हैं तो आपकी जिम्मेदारी मेरी बन गई है, मेरी जिम्मेदारी बन गई कि आप लोगों को नॉलेज और साथ साथ में आप लोगों को क्वालिटी प्रोवाइड करूँ जिससे आप लोग एग्जाम में पूरी तरह सफल हों। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम ही होगा है कि अस्थिरीकरण हो जाएगा, सी बी नंबर आंसर। ठीक है, बी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से मार्क्स किसे अस्थिकरण का आधार मानते हैं? आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं, मार्क्स आप सभी को जब आप लोग समाजशास्त्र थोड़ा पढ़ लीजिएगा, थोड़ा उठा के कि बुक या फिर आपके पास कोई मॉडल क्वेश्चन है या फिर आप लोग सीरीज है तो आपको जानकारी हो जाएगी, क्योंकि डिटेल में हम बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ठीक है, निम्नलिखित में से मार्क्स किसे अस्थिकरण आधार मानते हैं? नंबर एक है संस्कृत, धर्म, और सी नंबर शक्ति और सत्ता, और डी नंबर आर्थिक आधार। ठीक है, तो जो मार्क्स हैं, ठीक है, मार्क्स में आपके जानकारी के लिए बता दूं, एक समाजशास्त्री हैं। ठीक है, ये समाजशास्त्री हैं, जैसे कि बहुत सारे समाजशास्त्री, समाज शास्त्र आप उठा के पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारे मिल जाएंगे आपको। तो एक ये समाजशास्त्री हैं मार्क्स जी, तो ये कहते हैं कि अस्थिकरण का आधार मानते हैं ये संस्कृत को, धर्म को, शक्ति और सत्ता को, आर्थिक आधार को। तो ये जो मानते हैं वो मानते हैं आर्थिक आधार को, इसलिए क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर। ओके, अब हम बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रकार्यवादी नहीं है? नंबर एक वेबर, किंग्सले, डेविस, पार्सन्स, इनमें से सभी। तो ये सभी जो हैं नाम, ये सभी समाजशास्त्री के नाम हैं। ठीक है, समाजशास्त्री हैं ये लोग, तो आप लोग ध्यान से समझिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निम्न में से जो कौन प्रकार्यवादी नहीं है तो वो है वेबर, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, वेबर। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है कि दास प्रथा का प्रचलन निम्नलिखित में से किन देशों में प्रचलित रहा है? ध्यान दीजिएगा, दास प्रथा का प्रचलन निम्नलिखित में से किन देशों में प्रचलित रहा है? नंबर एक है दक्षिण अफ्रीका में, यूनान में, रोम में, इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, वो हो जाएगा इनमें से सभी। तो दास प्र-, दास प्रथा का प्रचलन था वो इन सभी देशों में प्रचलित रहा है, चाहे दक्षिण अमेरिका हो, चाहे यूनान हो, चाहे रोम हो। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D number. Okay, D number, इनमें से सभी। बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय जात व्यवस्था निम्नांकित में से किस प्रकार के अस्थिकरण का उदाहरण है? भारतीय जात व्यवस्था, भारतीय जात व्यवस्था निम्नांकित में से किस प्रकार के अस्थिकरण का उदाहरण है? नंबर एक खुला अस्थिकरण, बी नंबर जंगीरे, सी नंबर बंद अस्थिकरण, डी नंबर इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number right answer C, बंद अस्थिकरण। ठीक है, ठीक है दोस्तों, बंद अस्थिकरण सी नंबर। बढ़ते हैं अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जागीर प्रथा प्रचलित थी। तो जागीर प्रथा है वो प्रचलित थी मध्ययुगीन यूरोप में, वैदिक भारत में, सी नंबर अमेरिका में, डी नंबर मुगल काल में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मध्ययुगीन यूरोप में। जागीर प्रथा जो है वो मध्ययुगीन यूरोप में प्रचलित थी। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ये। जो मैं टिक करता हूँ वो राइट आंसर होता है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर नोट डाउन भी कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से अस्थिकरण के आधार बताइए। नंबर एक शिक्षा, बी नंबर जन्म, सी नंबर संपत्ति और डी नंबर में से सभी। तो दोस्तों मैं आपके जानकारी के बता दूं कि अस्थिकरण के जो आधार हैं वो सभी हैं, शिक्षा भी है, जन्म भी है, संपत्ति भी है। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से सभी। ओके, बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि दुनिया के मजदूर एक हों या नारा किसने दिया? दुनिया के मजदूर एक हों ये नारा किसका है? ठीक है, ऑप्शन मिल जाएगा जवाहरलाल नेहरू का, महात्मा गांधी का, सुभाष चंद्र बोस का और ऑप्शन डी है मार्क्स का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये जो नारा है वो मार्क्स का है, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस लेखक ने अस्त्रीकरण, ठीक है, अस्त्रीकरण को एकीकरण के सिद्धांत के रूप में प्रस्तुत किया है या फिर था। थोड़ा है और था में कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में जब आएंगे ना तो थी है हो जाएगा, तो आप मत समझिएगा कि प्रेजेंट की बात हो रही है, क्योंकि ये तो बीत चुका है तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो है रहा चाहे थी रहे उसको आप मत लेकर चलिएगा। ठीक है, क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। आपसे मिल जाएगा देहरन डार्फ और बी नंबर है स्किनर और सी नंबर है पार्सन्स और डी नंबर दुर्खीम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C Parsons. Okay, option number हो जाएगा सी पार्सन। अस्थिकरण के एकीकरण के सिद्धांत के रूप में प्रस्तुत किया है पार्सन्स ने। अगला क्वेश्चन है कि किसने कहा था धर्म लोगों के लिए अफीम है? बहुत इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, तो आप लोग इसे हंड्रेड परसेंट मान के चलिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नोट डाउन भी कर लीजिएगा कि किसने कहा था धर्म लोगों के लिए अफीम है। ऑप्शन मिल जाएगा जॉनसन और B number Gandhi ji, C number Marx और डी नंबर पैरेटो। तो ग्यारह यानी कि ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मार्क्स। ठीक है, किसने कहा था धर्म के लिए, धर्म लोगों के लिए अफीम है? तो उन्होंने कहा था मार्क्स जी ने कहा था। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन रखा गया सीरीज में कि मध्यकालीन यूरोप में सामाजिक अस्थिरीकरण का मुख्य आधार था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। लिखा है कि ऑप्शन नंबर एक मिल जाएगा धर्म, बी नंबर है वर्ग या विभाजन, सी नंबर है जागीरें, डी नंबर संपत्ति। तो इस बारह नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जागीरें। ओके, जागीरें। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बिलासी वर्ग के बारे में विचार, बिलासी वर्ग के बारे में विचार व्यक्त करने वाले प्रमुख विद्वान हैं रूसो, मार्क्स, मार्टन, वेबलिन। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, डी, वेबलिन। ठीक है, वेबलिन, राइट आंसर डी हो जाएगा। तो आप लोग इन्हें समाजशास्त्री और इन्हें आप लोग विद्वान भी कह सकते हैं, अपनी अपनी भाषा में आप लोग समझ लीजिएगा। ठीक है, वेबलिन विद्वान ने। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सोरोकिन तथा वेबर ने अस्थिकरण के निम्नांकित में से किन आधारों का उल्लेख किया है? नंबर एक राजनीतिक का, बी नंबर व्यावसायिक का, सी नंबर आर्थिक का, डी नंबर ये सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, सोरो तथा वेबर ने अस्थिकरण के निम्नांकित में से किन आधारों का उल्लेख किया? तो उन्होंने किया राजनीतिक का भी किया है, व्यावसायिक का भी किया है, आर्थिक का भी किया है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, यानी कि डी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से बंद अस्थिकरण का उदाहरण है। नंबर एक सत्ता, बी नंबर जाति, सी नंबर वर्ग, डी नंबर में से कोई नहीं। तो निम्न में से जो बंद अस्थिकरण का उदाहरण है वो है जाति, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अस्थिकरण के संघर्ष, अस्थिकरण के संघर्ष सिद्धांत में निम्न में से किसका संबंध है? वेबर का, मार्क्स का, मैकाइवर का, डी नंबर डेविस का। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मार्क्स का, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर होता है बी नंबर। अस्थिकरण के संघर्ष सिद्धांत में जो संबंध है वो मार्क्स का है, इसलिए राइट आंसर बी होगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से अस्थिकरण का सामाजिक सांस्कृतिक आधार कौन सा है? प्रजाति, धर्म, लिंगभेद, जन्म। तो ये सारे ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं। तो इन ऑप्शनों में जो राइट आंसर होता है वो होता है धर्म, बी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होता है, इसलिए टिक करते हैं हम बी पे। ठीक है, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहता है कि समाज का पादरी, सरदार एवं साधारण जन में विभाजन किस व्यवस्था में पाया जाता है? नंबर एक है पूंजीवादी प्रथा में, दास प्रथा में, जागीर प्रथा में, इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जागीर प्रथा। राइट आंसर सी नंबर, जागीर प्रथा।
हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से सामाजिक अस्थिकरण के आकार कौन से हैं? आपसे मिल जाएगा ए नंबर निष्क्रियता, बी नंबर असुरक्षा, सी नंबर निराशा और बढ़ाव, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो निम्न में से जो सामाजिक स्तरीकरण का आकार है का है वो है ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, यानी कि निष्क्रियता, असुरक्षा, निराशा और बढ़ावा, ये सारे हो जाएंगे। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है इनमें से, सॉरी इनमें से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप ये भी कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा टाइप करने में मिस, मिस हो गया है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है। निम्न में से सामाजिक स्तरीकरण के आकार कौन से हैं, तो इसमें से सभी हैं, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया इनमें से कोई नहीं, तो ये सभी हैं, ठीक है, ओके। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सामाजिक स्तरीकरण के स्वरूप को परिलक्षित करती हैं? नंबर एक शक्ति व्यवस्था, बी नंबर नातेदारी व्यवस्था, सी नंबर मूल्य व्यवस्था और डी नंबर लोकतांत्रिक व्यवस्था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शक्ति व्यवस्था। निम्नलिखित में से जो सामाजिक स्तरीकरण के स्वरूप में परिलक्षित करती है वो शक्ति व्यवस्था करती है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके दोस्तों, है ना। तो आज की इस वीडियो में पूरे मैंने समाजशास्त्र से रिलेटेड पूरे 20 क्वेश्चन इंक्लूडेड किए थे, जो कि आप सभी को I hope समझ में आ गए होंगे। और छोटी सी वीडियो थी, ज़्यादा लंबी मैंने नहीं खींची है, क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो, अ, मैंने यूट्यूब पे आप लोगों ने भी देखा होगा कि आधे घंटे से ऊपर यानी एक घंटे डेढ़ घंटे की वीडियो बना देते हैं, उसमें छात्र बोर होने लगते हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि आधे घंटे से कमी की आप लोग को वीडियो बनाऊँ, जिससे आप लोग, अ, ज़्यादा बोर भी ना हो और आपके आसानी से समझ में भी आ जाए। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। सभी कोर्सेज की, सभी सब्जेक्ट की मॉडल पे क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। बस आप अपनी यूनिवर्सिटी का नाम और अपने कॉलेज या अपने सब्जेक्ट का नाम कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और जो भी क्वेश्चन का राइट आंसर आपको लगता है वो कमेंट में आप लोग पुट करिएगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी होगा, ये होगा, इस तरह के आप लोग मैसेज जरूर करिए, कमेंट को फुल कर दीजिए। ओके, और मैं आपकी जानकारी के लिए भी बता दूं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram के चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए, उस पर बहुत सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की जाएंगी। ठीक है, हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।